राजस्थान की 200 में से सभी 199 विधानसभा सीटों पर 25 नवंबर को वोटिंग हुई थी। चुनाव परिणाम घोषित हो चुके हैं। एक सीट पर कांग्रेस उम्मीदवार की जान चली जाने के चलते चुनाव स्थगित हो गया था। चुनाव आयोग अब 5 जनवरी को इस सीट पर चुनाव करा रहा है। साफ है, भजनलाल सरकार जो 15 दिसंबर को शपथ ले रही है, उसके लिए मुश्किल की घड़ी आ गई है। तो कैसे मुश्किल में घिरते दिख रहे हैं भजनलाल, देखिए इस रिपोर्ट में।
राजस्थान बीजेपी में वसुंधरा राज खत्म हो चुका है और अब Bhajanlal Sharma का राज शुरू हो रहा है। 15 दिसंबर को Bhajanlal Sharma राजस्थान के सीएम पद की शपथ लेंगे, लेकिन शपथ ग्रहण से पहले ही उनके सामने बड़ा संकट खड़ा हो गया है। दरअसल श्री गंगानगर जिले की करणपुर विधानसभा सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार गुरमीत कुन्नर की चुनाव प्रक्रिया के दौरान जान चली गई थी और इसी वजह से चुनाव स्थगित कर दिया गया था। अब इस सीट पर 5 जनवरी को वोटिंग होगी, वहीं 8 जनवरी को वोटों की गिनती होगी और नतीजे घोषित किए जाएंगे। कांग्रेस ने यहां से गुरमीत कुन्नर के बेटे रुपेंद्र सिंह कुन्नर को टिकट दिया है। कांग्रेस प्रत्याशी रुपेंद्र सिंह रूबी कुन्नर ने अपना नामांकन भर दिया है। चुनाव आयोग ने सिर्फ कांग्रेस के उम्मीदवार को ही नामांकन करने की इजाजत दी है। बाकी उम्मीदवारों के नामांकन पहले से ही जमा हो चुके हैं। बीजेपी ने इस सीट से पूर्व मंत्री सुरेंद्र पाल सिंह को चुनावी मैदान में उतारा है। इसी बीच खबरें ये आ रही हैं कि गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे को क्षेत्र में मिलती सहानुभूति की खबरों ने बीजेपी की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इसके साथ ही जिस तरह से बीजेपी ने Vasundhara Raje को किनारे किया है, उसे लेकर भी लोगों में नाराजगी दिखाई दे रही है, जिस कारण से बीजेपी चुनाव में कमजोर पड़ती दिखाई दे रही है। ऐसे में सीएम पद की शपथ लेने के साथ ही Bhajanlal Sharma के लिए उपचुनाव में बीजेपी उम्मीदवार को जिताना पार्टी की बहुत बड़ी चुनौती बनती दिख रही है। db live ki report.